नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस में हम डिस्कशन कर चुके थे समाजीकरण टॉपिक के बारे में। आज की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे समाजीकरण टॉपिक से रिलेटेड जो practice set 1 है उसके बारे में। तो आइए चलिए देखते हैं कि समाजीकरण से रिलेटेड जो प्रश्न बनते हैं एग्जाम में वो किस प्रकार से बन सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे के समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है। देखिए यहाँ पर पूछा गया है सही नहीं है, और क्या पूछा है कि समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल, मतलब अगर आप बच्चे का समाजीकरण करना चाहते हैं तो उसके लिए अगर आप एक प्रोग्रेसिव मॉडल तैयार करते हैं तो उसके संदर्भ में कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। मतलब तीन ऑप्शन इसमें सही है, एक ऑप्शन सही नहीं है और आपको वो ऑप्शन छांट कर निकालने हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है समूह कार्य में सक्रिय सहभागिता तथा सामाजिक कौशलों को सीखना, मतलब जब आप ग्रुप में एक साथ मिलकर सहभागिता के साथ कार्य करते हैं और सामाजिक कौशलों को सीखते हैं तो क्या वो समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के लिए संदर्भ नहीं है। सेकंड ऑप्शन है बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। थर्ड ऑप्शन है कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए। और फोर्थ ऑप्शन है समाजीकरण सामाजिक नियमों का अधिग्रहण है। तो देखिए आपको इन चार ऑप्शनों में तीन ऑप्शन सही दिखे होंगे, एक ऑप्शन सही नहीं है और उसको आपको छांट कर बताना है। तो पहला ऑप्शन कहता है कि समूह कार्य में सक्रिय सहभागिता तथा सामाजिक कौशलों को सीखना। देखिए अगर आप बच्चों का समाजीकरण करना चाहते हैं तो ये तो आपको करना पड़ेगा कि आपको समूह कार्य में यानी कि ग्रुप में बच्चों को बिठाना है और उनको सहभागिता के सक्रिय कार्य देने हैं ताकि वो एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन बनाए और सामाजिक कौशलों को सीख सके। तो ये समाजीकरण के लिए प्रगतिशील मॉडल है। थर्ड ऑप्शन है कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए। प्रजातंत्र का मतलब होता है डेमोक्रेटिक, मतलब जो भी बच्चा जिसके माइंड में जो भी विचार आते हैं तो उसके लिए स्थान होना चाहिए, उसके विचार को महत्व मिलना चाहिए, इस प्रकार की कक्षा होनी चाहिए। ये भी समाजीकरण के लिए उपयुक्त है। और दूसरा है समाजीकरण सामाजिक नियमों का अधिग्रहण है। देखिए जब हम समाजीकरण करते हैं तो समाजीकरण में मैंने आपको बता रखा है कि हम सामाजिक जो नियम होते हैं यानी कि सोसाइटी के कुछ नियम, रूल्स, रेगुलेशन, रीति रिवाज होते हैं, तो उनको हम क्या करते हैं, अधिग्रहण करते हैं। यदि हम उनको अधिग्रहण करते हैं तो हम एक सामाजिक व्यक्ति कहलाते हैं, और अगर हम उनका अधिग्रहण नहीं करते हैं तो हम असामाजिक व्यक्ति कहलाते हैं। तो कहने का मतलब अगर आप एक समाजीकरण के लिए प्रगतिशील मॉडल बना रहे हैं तो उसमें आपको समाज के नियमों को अधिग्रहण करना होगा यानी कि ग्रहण करना होगा। तो इसका मतलब तीनों ऑप्शन सही है, बट सेकंड ऑप्शन में आपसे बताया गया कि बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं।
चाहे उनकी पृष्ठभूमि, सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि बच्चे विद्यालय में जो भी बातें बताए जाएं वो सबको स्वीकार करें और उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कैसी भी हो उसके अनुसार विद्यालय में जो भी बातें उनको बताई जाए उनको स्वीकार करें, ये ज़रूरी नहीं है। ठीक, क्योंकि ज़रूरी यह नहीं है कि आप किसी भी पृष्ठभूमि से आते हैं और आपको जो भी विद्यालय में बताया जाएगा वो सब चीज़ आप स्वीकार करेंगे। हो सकता है कि आपको कुछ गलत चीज़ें या जातिवादियों के आधार पर भी बांटा जाता है, तो उन सब बातों पर भी आप किसी भी पृष्ठभूमि से आते हैं आपको वहाँ पर सिखाया जाएगा कि भाई आप जाति के आधार पर भी लोगों को डिवाइड कर सकते हैं, तो उसको भी आप स्वीकार कर लेंगे। तो ये जो सेकेंड ऑप्शन है ये नेगेटिव पॉइंट है और यही ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो इसमें आपसे पूछा था कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं कि बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं, मतलब हर बात को वो स्वीकार नहीं करते हैं, चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। और ऐसा स्वीकार चाहे अगर वो समाज की बात हो तो समाज के सभी नियम जो है वो उसको स्वीकार ना करे, ये जरूरी नहीं है। जो नियम सही है उसको स्वीकार करना जरूरी है। तो सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो सेकंड क्वेश्चन है आपसे, निम्न में से कौन सी समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है। देखिए इसमें आपके पास एक एजेंसी होगी जो समाजीकरण के लिए सही नहीं है, समाजीकरण के लिए एक्टिव नहीं है, यानी कि वो समाजीकरण नहीं करते हैं इन चार ऑप्शनों में। तो फर्स्ट ऑप्शन है स्वस्थ क्लब, यानी कि जो स्वास्थ्य से रिलेटेड जो हेल्थ क्लब होते हैं वहां पर क्या समाजीकरण नहीं होता है। दूसरा है परिवार, तीसरा है इको क्लब, यानी परिवार में क्या बच्चे का समाजीकरण नहीं होता है। इको क्लब, इको का मतलब होता है स्टूडेंट्स पर्यावरण, यानी पर्यावरण से रिलेटेड जो क्लब होते हैं क्या वहां पर एक दूसरे से हम बातचीत या वार्तालाप नहीं करते हैं, क्या हमारा वहां पर सामाजिक विकास नहीं होता है। और फोर्थ ऑप्शन है सार्वजनिक पुस्तकालय, यानी कि सभी के लिए जो पुस्तकालय बनाया जाता है, यानी लाइब्रेरी। तो देखिए अगर मैं बात करूं आपके समाजीकरण के लिए निष्क्रिय एजेंसी जो है, स्वस्थ क्लब में आप समाजीकरण प्रदर्शित करते हैं, यानी कि आपका सामाजिक विकास होता है, परिवार में भी आपका सामाजिक विकास होता है, और पर्यावरण का जो क्लब लगा हुआ होता है वहां पर भी, यानी कि पर्यावरण से रिलेटेड अगर आप कहीं पर इकट्ठा होते हैं और बातचीत करते हैं तो वहां पर भी आपका समाजीकरण होता है। बट आपको पता होगा कि लाइब्रेरी में जब हम जाते हैं तो हम वहां पर किसी से भी बातचीत नहीं करते हैं, लाइब्रेरी बिल्कुल साइलेंट होता है, हमें सिर्फ स्टडी करना होता है, चाहे वो लाइब्रेरी सभी के लिए हो। बट आपको पता है कि यदि आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर चुके हैं तो आपको पता होगा कि लाइब्रेरी के कुछ रूल्स होते हैं कि आप लाइब्रेरी में आकर अपने गपशप नहीं कर सकते, आपको सिर्फ वहां पर स्टडी करना होता है और वहां का जो माहौल होता है वो बिल्कुल साइलेंट होता है। तो इसका मतलब यह है कि समाजीकरण जो है वो लाइब्रेरी में सही तरीके से नहीं हो पाता, इसका मतलब यही समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number four. I hope आप क्वेश्चन को समझ पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड पर आगे बढ़ते हैं। आपसे पूछा गया कि समाजीकरण है, तो चार ऑप्शन में कौन से ऑप्शन बेस्ट है जिससे आपको समाजीकरण के गुण प्रदर्शित होते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है सामाजिक मानदंडों में परिवर्तन, यानी कि समाज के जो नियम होते हैं उनमें परिवर्तन करना ही समाजीकरण है। या सेकंड ऑप्शन है शिक्षक एवं पढ़ाए गए के बीच संबंध, यानी कि शिक्षक और जो पढ़ाया गया है उसके बीच में अगर संबंध बनता है तो क्या वही समाजीकरण है। तीसरा है समाज के आधुनिकीकरण की प्रक्रिया, यानी कि क्या समाज में आधुनिकीकरण का जो प्रोसेस होता है, यानी कि आप किसी भी चीज को मॉडर्न तरीके से जो आप तैयार करते हैं तो क्या वो समाज में समाजीकरण है।
और फोर्थ ऑप्शन है समाज के मानदंडों के साथ अनुकूलन, यानी कि क्या आप समाजीकरण के दौरान समाज के जो भी रूल्स रेगुलेशन मान्यताएं होती हैं क्या आप उनको अनुकूलित करते हैं, मतलब आप उन नियमों उन रीति रिवाजों के साथ अपने आप को एडजस्टमेंट कर लेते हैं, आप उसको स्वीकार करते हैं, आप अपने आप को समायोजित कर लेते हैं। तो यदि आप ऐसा करते हैं तो वो क्या समाजीकरण है? तो आपको पता होगा कि सामाजिक मानदंडों में परिवर्तन आप नहीं करते हर वक्त, ठीक। दूसरा होता है अगर कोई रूल्स अच्छे हैं तो आपको उसे चेंज करने की आवश्यकता भी नहीं है, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता। सेकंड ऑप्शन है शिक्षक एवं पढ़ाए गए के बीच संबंध, जो भी टॉपिक पढ़ाए जा रहे हैं उसके बीच में जो आप संबंध स्थापित करते हैं तो वही सिर्फ समाजीकरण नहीं होते हैं। तीसरा ऑप्शन है समाज के आधुनिकीकरण की प्रक्रिया, यानी कि कोई भी जो तौर तरीके है उसको जब आप मॉडर्न तरीके से नए तरीके से सॉल्व करेंगे तो वही समाजीकरण नहीं है, ये भी नहीं हो सकता। समाजीकरण का अर्थ होता है, मैंने आपको कंटेंट में बता रखा है कि जब आप समाज के नियम कानून रीति रिवाज मान्यताएं सबके साथ समायोजित हो जाते हैं, अनुकूलित कर लेते हैं, अपने आप को एडजस्टमेंट कर लेते हैं, तो वही समाजीकरण होता है। और इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर कि इसमें समाज के मानदंडों के साथ अनुकूलन, जब आप समाज की मान्यता यानी कि जो भी रूल्स रेगुलेशन है उसके साथ जब आप अनुकूलन करना सीख जाते हैं तो आप एक सामाजिक व्यक्ति कहलाते हैं और वही प्रोसेस आपका समाजीकरण कहलाता है। आई होप आप क्वेश्चन नंबर थर्ड को भी समझ पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछे गए हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में आपसे पूछे गए हैं कि सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि डैश का एक सशक्त साधन है, यानी कि जो सीबीएसई यानी कि जो central board of secondary education के द्वारा जो भी समूह परियोजना गतिविधि यानी कि जो ग्रुप एक्टिविटी वर्क जो आयोजित कराए जाते हैं तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, यानी कि जो आप समूह परियोजना गतिविधि जो डैश के लिए एक सशक्त साधन होता है, तो सामाजिक भागीदारिता को सुगम बनाने के लिए या शिक्षकों के भार को हल्का करने के लिए या रोजमर्रा के शिक्षण में होने वाले तनाव को दूर करने के लिए या अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रचार प्रसार करने के लिए। तो देखिए जो समूह समूह परियोजना गतिविधि मतलब जब आप ग्रुप में एक्टिविटी कराते हैं, पांच छह बच्चों को एक ग्रुप में कोई प्रोजेक्ट दे देते हैं और उसको करने के लिए देते हैं, तो वो सारे बच्चे एक दूसरे से ग्रुप में मिलजुल कर कार्य को करते हैं। तो ये जो आप करते हैं तो इसके लिए एक सशक्त साधन, मतलब अगर आप बच्चे का समाजीकरण करना चाहते हैं और आप ग्रुप एक्टिविटी में उनको समायोजित कर रहे हैं तो आप किस तरीके, ये किस लिए करते हैं कि ग्रुप में जो आप एक्टिविटी कराते हैं इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि शिक्षक के भार को हल्का करने का, बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ठीक, रोजमर्रा के शिक्षण से होने वाले तनाव, क्या आप तनाव को दूर करने के लिए ग्रुप एक्टिविटी में वर्क कराते हैं? बिल्कुल भी नहीं करते। अनेकता में एकता की संकल्पना का प्रचार प्रसार करने में, देखिए ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन फोर्थ दोनों ही अच्छे हैं, बट अगर मैं यहाँ पर आपको बता दूं तो फर्स्ट ऑप्शन ज्यादा बेस्ट है कि सामाजिक भागीदारिता को सुगम बनाने के लिए, क्योंकि आप चाहते हैं कि जब बच्चों को हम एक ऐसा माहौल दें जिसमें वो एक दूसरे से इंटरेक्ट कर पाए, अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर पाए या ग्रुप में दूसरों की हेल्प से चीजों को सीख पाए। तो इसीलिए सीबीएसई द्वारा जो समूह परियोजना गतिविधि है ये एक सशक्त साधन माना जाता है कि किसी भी बच्चे के समाजीकरण के प्रोसेस में। तो ऐसा आप जो करते हैं वो इसीलिए करते हैं कि सामाजिक भागीदारिता को आप सुगम बना सके। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number first. I hope आप समझ पाए होंगे।
नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन पर आगे बढ़िए और देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन आपके लिए क्या बता रहा है। तो फिफ्थ क्वेश्चन है समाजीकरण का अर्थ। देखिए समाजीकरण का दोबारा से प्रश्न आता है कि समाजीकरण का क्या अर्थ होता है, और ऑप्शन पूछा गया है कि सामाजिक मानदंडों का कठोर रूप से पालन करना। आपको पता है कि आप कठोर रूप से पालन तो नहीं करेंगे समाज के नियमों का, ठीक। समाज में समायोजित होना। ऑप्शन थर्ड है सामाजिक मानदंडों के विरुद्ध विद्रोह करना, यानी कि आप विद्रोह भी नहीं करेंगे। जरूरी थोड़ी ना कि समाज के हर एक नियम गलत है और आपको उसको बदलना ही है, तो ये भी आप नहीं कर सकते। और सामाजिक विविधता को समझना। देखिए सेकंड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन दोनों ही ठीक है, बट इसमें आपको बेस्ट छांटना है। तो सामाजिक विविधता को समझना, सिर्फ आप समझने से आपका समाजीकरण नहीं हो सकता स्टूडेंट। समझ तो सभी जाते हैं, जब आप किसी से कुछ पूछते हैं या कुछ समझते हैं तो आप जान तो जाते हैं, लेकिन जब तक आप उस चीज को अपने ऊपर इंप्लीमेंट नहीं करते हैं, यानी कि अपने ऊपर प्रयोग नहीं करते हैं, तब तक ये माना नहीं जाता कि आपने कुछ सीखा है। वैसे जानकारी के लिए तो मैं बता दूं, हर किसी को बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता होता है, लेकिन जब आपको कोई चीज़ पता है और उस चीज़ को आप अपने जीवन में उतार रहे हैं, अपने व्यवहार में परिवर्तन कर रहे हैं, तो इसका मतलब आप कुछ सीख रहे हैं। देखिए स्टूडेंट्स, में हम नेक्स्ट टॉपिक एक पढ़ेंगे जो अधिगम से रिलेटेड होता है, और अधिगम का मतलब होता है अपने व्यवहार में परिवर्तन। तो सीखने का मतलब ये नहीं है कि आपने व्यवहार में परिवर्तन कर लिया और आप सीख गए। व्यवहार में जब आप लगातार परिवर्तन कर करके उसे स्थायी परिवर्तन में कन्वर्ट कर देते हैं तो वही सीखना कहलाता है। इसका मतलब आप सिर्फ सामाजिक विविधता को समझ जाएंगे और उसको अप्लाई नहीं करेंगे तो वो भी समाजीकरण नहीं हो पाएगा। इसीलिए थर्ड ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है और राइट ऑप्शन आपका होता है कि समाज में समायोजित होना, यानी अनुकूलित होना समाज में या समायोजित होना, ये सारे के सारे जो शब्द होते हैं वो समाजीकरण को रिप्रेजेंट करते हैं। आई होप आप समझ पाए होंगे कि फिफ्थ क्वेश्चन का क्या आंसर हो सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि छोटे शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी कि जो छोटे विद्यार्थी होते हैं उनको कक्षा कक्ष में जो उनके हम उम्र के बच्चे होते हैं समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए, यानी कि एक दूसरे से बातचीत करने के लिए ग्रुप में या फिर उनसे रिलेट करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी कि ऐसे छोटे बच्चों को मोटिवेटेड करना चाहिए। इससे क्या होता है? ऑप्शन फर्स्ट है शिक्षक कक्षा कक्ष को बेहतर तरीके से नियंत्रित कर सके। क्या शिक्षक ऐसा छोटे बच्चों को प्रोत्साहित करते हैं कि आप अपने समवयस्कों के साथ जाकर बात कीजिए, अंत्यक्रिया कीजिए? क्या ऐसा आप सिर्फ कक्षा को बेहतर तरीके से नियंत्रित करने के लिए करते हैं, या फिर वे एक दूसरे से प्रश्नों के उत्तर सीख सके, यानी कि आप उन्हें बात इसलिए करने देते हैं कि वे एक दूसरे से प्रश्नों के जो आंसर होते हैं उनको सीखने के लिए क्या आप ऐसा माहौल बना के देना चाहते हैं? या थर्ड ऑप्शन है पाठ्यक्रम को बहुत जल्दी पूरा किया जा सके, मतलब आप ऐसा चाहते हैं कि अगर आप बच्चे को ग्रुप में बिठा दें तो उनका पाठ्यक्रम जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाए, ऐसा करने के लिए आप उन छोटे बच्चों को कहते हैं कि आप उनके साथ जाकर अंत्यक्रिया कीजिए। या फिर फोर्थ ऑप्शन है कि वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन नियंत्रित करने के लिए आप ऐसा नहीं करते हैं, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है कि एक दूसरे से प्रश्न उत्तर सीख सके। ऐसा जरूरी नहीं है कि सीखने के लिए आप उनको एक दूसरे से बात करने के लिए दें या पाठ्यक्रम को बहुत जल्द पूरा किया जा सके। तीनों ही ऑप्शन जो है बिल्कुल नेगेटिव है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कि वे पढ़ने के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके। मतलब जो छोटे शिक्षार्थी होते हैं वो कक्षा में अपने समवयस्कों के साथ जो अंत्यक्रिया करने के लिए जब एक टीचर उनको प्रोत्साहित करता है कि एक दूसरे से मिलकर ग्रुप में बातचीत करके डिस्कशंस करके प्रश्न या टॉपिक को कवर करना चाहिए, तो आप ऐसा इसीलिए उन बच्चों को मोटिवेट कर रहे हैं ताकि वो सामाजिक कौशल सीख सके। ठीक है, आई होप आप समझ पाए होंगे कि सिक्स क्वेश्चन में आपका आंसर क्या हो सकता है। तो सिक्स क्वेश्चन का आंसर राइट है फोर्थ ऑप्शन। आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सेवेंथ क्वेश्चन आपसे क्या बता रहा है। तो सेवेंथ क्वेश्चन में पूछा गया है कि शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण से तात्पर्य, यानी कि जब आप शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण के बारे में बात करते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। ऑप्शन फर्स्ट है सामाजिक मानदंडों का सदैव अनुपालन करना, यानी कि जो भी सामाजिक नियम है उनका हमेशा से ही आप अनुपालन करें। क्या शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण का यही अर्थ है कि जो समाज के जो भी नियम है उसको हमेशा आप माने? जरूरी नहीं है, क्योंकि समाज के जरूरी नहीं है कि हर एक नियम सही है और आपको उसे मानना चाहिए। कुछ नियम गलत भी होते हैं जिसके खिलाफ आपको आवाज उठानी चाहिए। क्या सही है और क्या गलत है इसके बारे में आपके पास ज्ञान होना चाहिए। तो समाज के मानदंडों का सदैव, सदैव शब्द से ये क्वेश्चन ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि सदैव का मतलब आप हमेशा नहीं मानेंगे, ठीक, क्योंकि जरूरी नहीं है कि समाज के जो भी नियम है हर एक नियम सही है। सेकंड ऑप्शन है अपने सामाजिक मानदंड बनाना। अपने सामाजिक मानदंड बनाना यानी क्या आप चाहेंगे कि आप समाज के लिए अपने ही नियम बनाएं, तो ये भी नहीं हो सकता। थर्ड ऑप्शन है समाज में बड़ों का सम्मान करना, बिल्कुल सही बात है, आपको समाज में बड़ों का सम्मान करना चाहिए। और फोर्थ ऑप्शन है सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन। क्या आपको सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन होना जरूरी है? क्या इसको ही समाजीकरण कहते हैं? तो चार ऑप्शनों में ऊपर के फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन तो नहीं हो सकते, और थर्ड ऑप्शन कुछ हद तक ठीक है कि समाज में बड़ों का सम्मान करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, बट उससे बेहतर यह है कि आप सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन कर ले। जब आप अपने आप को किसी सामाजिक वातावरण में अनुकूलित कर लेते हैं, समायोजित कर लेते हैं, इसका मतलब आप बड़ों को भी रिस्पेक्ट करते हैं और आप अपने से छोटे के भी, छोटे को भी रिस्पेक्ट देते हैं। तो ज़रूरी यही है। और थर्ड ऑप्शन से भी बेस्ट ऑप्शन आपका फोर्थ ऑप्शन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी आपका फोर्थ ऑप्शन है। आई होप आप क्वेश्चन को समझ पाए होंगे कि वो आपसे जानना क्या चाहते हैं, कि आपकी थिंकिंग एबिलिटी कितनी डेवलप हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए एट्थ है कि शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधियों में शामिल करें, क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये डैश में भी सहायता करती है। मतलब शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है, यानी कि टीचरों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक गतिविधि यानी कि ग्रुप में जो एक्टिविटी होते हैं उसमें शामिल करें अपने बच्चों को, क्योंकि यह सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त, यानी कि अगर आप बच्चों को ग्रुप में एक्टिविटी कराते हैं तो ये सीखने को बहुत ईजी बनाते हैं और इसके अलावा ये डैश में भी सहायता करते हैं। तो किस में सहायता करते हैं, इस डैश की जगह आपका कौन सा ऑप्शन यहाँ से आना चाहिए जो इस सेंटेंस को बिल्कुल कंप्लीट कर देगा। तो देखिए यहाँ पे बताया गया क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये डैश में भी सहायता करनी चाहिए। तो क्या आप चाहते हैं कि यहाँ पे दुश्चिंता में भी सहायता करें, या समाजीकरण में सहायता करे, या मूल द्वंद्व में सहायता, मूल्य द्वंद्व में सहायता करे, या फिर आक्रामकता में सहायता करे। तो आप बताइए, आप दुश्चिंता में सहायता करे ये आप नहीं चाहते, नेगेटिव पॉइंट है। मूल्य द्वंद्व, द्वंद्व का मतलब स्टूडेंट्स होता है झगड़ा, ठीक है। तो आप क्या वैल्यू को लेकर झगड़ा करने, यानी वैल्यू से रिलेटेड जो आप द्वंद्व कराना चाहते हैं इसके लिए आप ऐसा कराते हैं, या फिर आक्रामकता, आक्रामकता का मतलब होता है गुस्सा। तो ये तीनों ही आपके नेगेटिव पॉइंट है और इस डैश में आपका पॉइंट आएगा समाजीकरण, यानी कि जब आप समाजीकरण को इस पॉइंट पर स्थापित करेंगे तो ये सेंटेंस बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा कि शिक्षकों को यह सलाह दी जाती है कि वे अपने शिक्षार्थियों को सामूहिक सामूहिक गतिविधियों में शामिल करें, क्योंकि सीखने को सुगम बनाने के अतिरिक्त ये समाजीकरण में भी सहायता करती है। यानी कि जब आप बच्चों को ग्रुप में एक्टिविटी कराते हैं तो उससे सीखना तो इजी होता ही है, मतलब सीखने का एक नया तरीका भी आता है और बच्चों को थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगता है। और इससे एक और फायदा होता है कि बच्चे आपस में एक दूसरे से किस तरीके से इंटरेक्शन करना चाहिए, मतलब इनका सामाजिक विकास भी होता है। तो इसीलिए जो है शिक्षकों को ये ट्रेनिंग दी जाती है और आपके लिए जो ये समाजीकरण टॉपिक रखा गया है सिलेबस में, ये इसीलिए है कि आप इन सब चीज़ों के बारे में जानें, ताकि आप जब जानेंगे तब आप ग्रुप एक्टिविटी के महत्व को भी समझ पाएंगे और समाजीकरण किसी भी व्यक्ति के लिए कितना इंपॉर्टेंट है ये भी जान पाएंगे। तो इसीलिए आयोग ने आपको ये टॉपिक भी दिया हुआ है कि आप इस टॉपिक को पढ़ें और Erik Erikson की थ्योरी को भी डिटेल में पढ़ें, तभी आपको ये सारी चीजों के बारे में नॉलेज मिल पाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, तो नाइन्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है, यानी कि सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण, यानी कि सबसे अधिक गहरा और जटिल कॉम्प्लेक्स तरीके से जो समाजीकरण होते हैं वो कब होते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है किशोरावस्था के दौरान, ऑप्शन सेकंड है पूर्व बाल्यावस्था के दौरान, ऑप्शन थर्ड है प्रौढ़ावस्था के दौरान और ऑप्शन फोर्थ है व्यक्ति के पूरे जीवन में। तो देखिए जो आपका समाजीकरण बहुत गहन और जटिल जो होता है वो पूरे जीवन के दौरान तो नहीं होता है, मतलब आप हमेशा आपका समाजीकरण जो है वो जटिल रूप से होगा ये जरूरी नहीं है। प्रौढ़ावस्था के दौरान भी नहीं होता, क्योंकि प्रौढ़ावस्था में जब आप पहुंचते हैं तो आप जो है वो काफी समझदार हो जाते हैं, या जो बच्चा प्रौढ़ावस्था में होता है यानी कि 18 के पीरियड को क्रॉस कर जाता है और 25 के आसपास हो जाता है तो बिल्कुल समझदार व्यक्ति हो जाता है और वो चीज़ों को जितना कम से कम द्वंद्व में या उलझनों में ना फंसाए उसे सॉल्व करना उसे आ जाता है। तो प्रौढ़ावस्था के दौरान भी आपका जटिल समाजीकरण नहीं होता है। पूर्व बाल्यावस्था के दौरान यानी कि पूर्व बाल्यावस्था के दौरान आपका समाजीकरण तो होता है बट वो जटिल तरीके से या गहन नहीं होता, यानी किशोरावस्था के दौरान जो आपका समाजीकरण होता है वो काफी जटिल और गहन होता है, क्योंकि इस समय आपका समाजीकरण बहुत सारे लोगों से होता भी है और बहुत सारे लोगों से समाजीकरण के दौरान आपके लड़ाई झगड़े भी बहुत ज्यादा होते हैं। तो यहाँ पर जटिल और गहन का मतलब ही यही है कि आप कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं कर रहे हैं समाजीकरण के दौरान। तो ये सबसे ज्यादा आप कब करते हैं, जब आप किशोरावस्था में होते हैं। I hope आप क्वेश्चन को समझ पाए होंगे कि आपसे क्वेश्चन में क्या जानना चाह रहे हैं। नंबर टेंथ पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टेंथ में आपसे क्या पूछा गया है। तो कृतिका अक्सर घर में ज्यादा बात नहीं करती, लेकिन विद्यालय में वह काफी बात करती है। यह दर्शाता है कि, विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है। मतलब एक बच्ची है कृतिका जो अपने घर पर ज़्यादा बात नहीं करती, बट वो विद्यालय में काफ़ी ज़्यादा बात करती है। तो ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं? ऑप्शन फर्स्ट बता रहे हैं कि विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देते हैं। तो क्या आपको लगता है कि विद्यालय में आपको बात करने के लिए बुलाया जाता है? सेकंड ऑप्शन है शिक्षकों की यह मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें, यानी कि क्या शिक्षक चाहते हैं कि बच्चे यहाँ पर विद्यालय में आके खूब बात करें। या ऑप्शन थर्ड है कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है, या ऐसा है क्या कि कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है इसलिए वो अपने घर पर बात नहीं करती और वो विद्यालय उसको बहुत ज़्यादा पसंद है इसलिए वो बहुत बात करती है। और ऑप्शन फोर्थ है कि उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। तो आपको पता है कि विद्यालय जो है वो खूब बात करने का अवसर नहीं देता है, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन नहीं हो सकता। शिक्षक भी यह नहीं चाहते कि बच्चे विद्यालय में आके खूब बात करें, आपको भी पता है, तो सेकेंड ऑप्शन भी नहीं हो सकता। और कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है, ये भी इस प्रश्न से कोई बात निर्धारित नहीं होती कि उसे ये घर बिल्कुल पसंद नहीं होता। और फोर्थ ऑप्शन है कि उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। इसका मतलब ये हो सकता है कि कृतिका अपने घर पर इसलिए ज़्यादा बात नहीं करती क्योंकि उसको वहां पर बहुत कम लोग समझ पाते हैं। हो सकता है कि वो उसकी थिंकिंग सही है और जब वो स्कूल जाती है और अपनी थिंकिंग को वहाँ पर रखती है तो हो सकता है कि उसे लोग उसे समझते हैं और उसे सपोर्ट करते हैं या उसकी बातों को अप्रिशिएट करते हैं, इसीलिए वो विद्यालय में बहुत अधिक बात करती है। आई होप आप समझ पाए होंगे कि क्वेश्चन में आपसे किस तरीके के पॉइंट को पूछना चाह रहा है या एग्जामिनर आपसे क्या चाह रहा है। तो इस टेंथ क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। चलिए आज के लिए स्टूडेंट बस इतना ही। आपने देखा होगा कि समाजीकरण से रिलेटेड किस तरीके से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी से रिलेटेड हम next topic cover next practice set cover करेंगे, जिसमें आपको कुछ और अच्छे क्वेश्चनों के बारे में पता चल पाएगा कि समाजीकरण से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस क्लास का अधिक से अधिक लाभ ले सके। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी हम आपके लिए बनाएं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।